मित्रो हम लोग के बीच में बिश्व के सबसे तागतवर लोकतंत्र के नेता और देश के सस्वी प्रधान मंत्री आजी नरंद मोधी जी बिराजमान है मैं अपने लोग प्रिप्रत्यासी और भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश धच डाक्टर महेंदनाद पांडे जी के आउन करता हूँ और उनके साथ सभी अपने बिधायक मंचा सिर्ण सभी नेतागंड क्रिपया एक बड़ी माला के साथ अपने प्रधान मंत्री जी का स्व आगत और अभिन्दन करने का करें आधनी पांडे जी बित्रो आपके लोग प्रिविधायक सुसील सिंग जी से चाहूँगा कि यो गड़ा दे करके अंग बस्तम दे करके स्वागत करें मित्रो मैं बिना बिलम किये हुए एक बार जड़ा इस सहीदी धर्ती पर तालियों की आवाज से प्रधान मंत्री जी का स्वागत करें आप लोग और अब मैं अपने विकास पुरु स्लोक प्रियसांसत आजणी डाक्टर महेनाथ पांडे से चाहूँगा कि ओ आए और मानि प्रधान मंत्री जी का स्वागत भासन करें भारात मता की भारात मता की आज हिंदुस्तान की सबसे पवित्र सहीदी धर्ती पर पधारे परमादनिय भारत के युग पुरुस प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी तता सभी समानित मंच को पड़ाम करते हुए मानि मोदी जी आज आपका आकर्चन आपका वहन इतना जबरदस्त है कि जितना ये विशाल रहला भरा है उतना विशाल रहला चारों तरफ सड़कों पसरा है सभी आपका हारदी का भिरंदन करते हैं एक बार खड़े होके बोलिए जैजए स्रीराम मुझे केवल एक मिनट में मानि मोदी जी या धर्ती धानापुर सहीदी चोलापुर इसी लोगसभा में सहीदी सयद राजा इसी लोगसभा में सहीदी धरती ने जिस रिगे बलिदान दिया एक मजबूत विख्षित दुनिया में ताकतवर भारत उस भारत को आप नरेंद्र मोधी जी दुनिया में ताकतवर मजबूत देश बना रहे है इसने ये महान जंता ऐसे महान नेता का स्वागत करती है अभिनंदन करती है बंदन करती है मित्रों आज मुझे एक लाइन और इतना ही निवेदन करना है भारती राजनीत में आज एक ऐसा मोड आया है एक ऐसा दिन आया है समय कम है संद्र ये बाद में हम सब अजयकारा लगाएंगे एक ऐसा मोड आया है कि हम मोडी जी की सरकार की उपलब्धियों को लेके जान रहे हैं तो हम पाच उपलब्धी पचीस उपलब्धी बताते हैं तो जनता पचास उपलब्धी बनाती है ऐसी सकारात्मक सरकार ऐसी पाजिटिव सरकार पुनह भारत में आये ये जनता खुद कहती है और आज भारत के अंदर आज एक ऐसा मोडाया है स्री नरेंद्र दामोदर्दवास मोधी नाम भारत के केंद्र बिंदू में है सारी राजनीच आज नरेंद्र मोधी के चाहने वाले लाको लाक करोणों के साथ और कुछ उनका नपरत करने वालों के भीट में है आज मोदी जी के नाम का संपूर विश्व में लोकतांत्रिक देश भारत में जन्मत संग्रा है यह जन्मत संग्रा इस चंदाउली सहित, पुर्वांचल सहित, हुत्तर प्रदेश सहित, 300 लोकसभा सीटों के पार ये जनमत संग्रे मोधी जी आपका अभिनंदन आपको लोकसाबा में सीटे 300 सदिक दे के करेगा उसमें इस तहजी धर्ती भी आगे रहेगी हम आज की सवसर पर आपको इस किसी प्रधान वारारसी चंदवली से जुड़े इस छेत्र में आपको इस नाते स्वागतावर करते हैं यह उम्मीदों से भरा छेत्र है आपने चंदवली में आके 2004 में उम्मीद ये जगाई आपके अपील पर मुझे जिताया जनता ने आपके असिरवात से और आपने जिम्मवारिया दी बहुत से काम हुए लेकिन ये किसी प्रधान आज आपके आवहन पर जो किसानों की आए दुगनी की उम्मीदों पर जो लगातार आपकी सरकार काम कर रही है इस उम्मीदों से भरे विकास की सिंकला में हिंदुस्तान में आगे जाने वाले चंदोली में आपका कोटी-कोटी अभिनंदन करता हूं बंदन करता हूं भारात बाता की नरेंज मोधी जिंदाबाद मोधी है तो मोधी है तो बोले किनराम बाबा की बोले मार्कंडे महादेयों की बोली जैजये नरेंद्र मोधी वांदे वांदे एक बार पुन अपने बड़े भाई जो हमेजा हमें मित्रभाव से आसिरवाद देते हैं ऐसे मानी मोजी जी का कोटी कोटी अभियंदन है धन्यवाद सांसर जी अब मैं मित्रो जिसको सुनने के लिए देखने के लिए आप लोग आए हैं मैं बाधक नहीं बनना चाहता हूँ लेकिन इस सहीदों की धर्ती पर जब मोजी जी का स्वागत और भियंदन करे आधरी प्रधानमंत्री नहींद मोजी जी भारत माता की भारत माता की मन्च पर बिराजमान उत्तर प्रधेश भारतिय जनता पार्टी का द्रक्षण और मेरे बहुत पुराने मित्र और आपके इस चुनाव के उमिद्वार और मन्च पर बिराजमान हमारे उपमुक्यमंत्री केश्व प्रसाच जी मन्च पर बिराजमान सभी नेतागान और हैसी भयंकर दूप में भी हम सब को आशिरवाद देने के लिए आये हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों पुर्वांचल के प्रविज्वार का नमान मारकेंडे महादेव के दरा बाबा किनाराम के पुन्ण भुमी शहीद के धर्ती का नमान रवा आप सब हिनका हाद जोडी के परणाम बाई और बहनों दो दिन बाद उन्निस तारिक को आप सभी को पुर्वांचल को अपने इस बेटे के लिए भारी संख्या में बूत पर पहुँचना है याद रखीएगा पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर जलपान साथियों ये सोचकर घर मत बैठियेगा कि छे चरणों के चुनाओं में तो मोदी को सरकार बनाने लायक सीटे मिली गई है आप कौन भूत तक जाएगा साथियों मत भूलिये मोदी की जीत को और भव्य बनाने का काम पूरे पुर्वान चलका ही है आपका हर वोट मेरी ताकत बढ़ाएगा मेरी सरकार को मजबुत बनाएगा ताकि हम देश को और अधिक मजबुत बना सके साथियों बूरी तरह हार देख करके सपा बस्पा सहीप ये तमाम महा मिलावटी आज पूरी तरह से पस्त है याद कीजिए इन्होंने मोदी हटाओं के नाम से चुनाव अभियान शुरू किया था बंगलोरू में एक मंच पर आक एक दुसरे का हाथ पकड़ करके फोटो खिंचवाई थी उसके बाद जैसे ही प्रधान मंत्री पत की बात आई तो सब अपना अपना दावा लेकर अपनी अपनी टफली बजाने लग गए कोई आट सिट वाला कोई दस सिट वाला कोई बीस बाइस सिट वाला कोई तीस पैटीस सिट वाला भी प्रधान मंत्री बनने के सपने देखने लगा सब ने देखना गलत नहीं लेकिन देश ने कहा फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और बेहनो ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये देश को कुछ जरूरी सवालों के जवाब देने की न इन्होंने जरूरत समझी न ताकत थी और न जवाब दे पाए ये देश को नहीं बता पाए कि 21 सदी के भारत में स्थीर सरकार कैसे देंगे ये देश को नहीं बता पाए कि दरजन बर चहरों का स्वार्थ देश हित में कैसे हो सकता है ये देश को नहीं बता पाए कि साल छे महिने में ही सरकारे गिरती रहेगी तो देश का भला कैसे होगा गरीब का भला कैसे होगा विकास कैसे होगा ये देश को नहीं बता पाए कि इनके विकास का मोडल क्या है ये देश को नहीं बता पाए कि राश्टरक्षा, आतंकवाद और नक्सलवाद पर इनका क्या कहना है। भाई और भेनों, इन्होंने सिर्फ जूट, अफ़ा और गाली गलोज का मोडेल इस पूरे चुनाव अभियान में देश के सामने रखा है। इन्होंने शिर्फ जातिवाद का मोडेल आप सब के सामने रखा है। इन्होंने सिर्फ उनका मोडेल डर का मोडेल रखा है, डराने का, भायपैदा करने का, इन्होंने सिरफ विरोध का मोडेल देश के सामने रिखा है, सोचिए सर्जीकल स्ट्राइक का विरोध कोई कारण बनता है क्या सर्जीकल स्ट्राइक का विरोध करने का कारण बनता है क्या यह तो सहीदों की धर्ती है यह सर्जीकल स्ट्राइक करने वाले विरोध यह शहीदों का विरोध कर रहें कि नहीं कर रहे है एर स्ट्राइक का विरोध क्या उचीद है एर स्ट्राइक का विरोध उचीद है सेना के पराकम का विरोध उचीद है गुश्पेटियों की पहचान का विरोध करना नागरिक्ता कानून का विरोध करना तीन तलाक कानून का विरोध करना OBC आयोक को सम्वेदानिक दर्जा देने का विरोध करना लोगपाल की नियुक्ति का विरोध करना सत्रू संपत्ति कानून लागू करने का विरोध करना और कदम कदम पर मोधी का विरोध करना जबकि आपका ये सेवक भारत को विच्षित और वईबवसाली बनाने का मोडल लेकर आपके बीच में पितले पांच साल से जी जान से लगा हुआ है भाईयों और बहनों हम उसराजनितिक और सामाजिक संस्कुर्ति में पले बड़े हैं जहां खुछ से बड़ा दल और दल से भी बड़ा देश होता है यहीं की संतान पंडित दिन्दायल उपायतियाईजी के मुल्यों को हमने आत्मसात किया है हमने भारतिये मुल्यों को ध्यान में रखते विए सबका साथ सबका विकास का रास्ता अपनाया है साथियों निश्वार्त भाव से समर्पित भाव से सेवा का ही परणाम है कि आज भारत की दुनिया भर में जय जय कार हो रही है हमारी संस्कृति हमारे ज्यान विज्यान को लेकर दुनिया पहले से कहीं अधिक चर्चा कर रही है आर्थिक रुप से एक ससक्त देश के रुप में हम उभर रहे हैं भाई और बहनों यही कारण है कि 21 सदी का युवा आज देश को 2014 से पहले के दौर में वापिस बेजने के लिए तयार नहीं है यह वो दोर था जब आए दिन गोटालों की खबरें अखबार में च्छाही रहती थी यह वो दोर था जब रस्ताचार के खिलाब देश सडकों पर उत्रा हुआ था यह वो दोर था जब आए दिन बम धमाकों की खबरें हिंदुस्तान को परिशान करती थी यह वो दोर था जब महेंगाई की दर चरम पर थी और विकास की दर दरातल पर थी 2014 से पहले देश गोर निराशा और अविस्वास के दौर में था साथियों इस स्थीती को बदलने के लिए ही आपने एक मजबूत सरकार चुनी इस सेवक की सरकार चुनी आपके इस सेवक ने पूरी निस्टा से देश को आशा और विस्वास के रास्ते पर आगे बढ़ाया है आज देश के युवा साथी को विस्वास हुआ है कि अपन उनके सपने और हकांग्छाएं पूरे हो सकते हैं आज गरीब से गरीब को भी ऐसास हुआ है कि सरकार गरीब की भी बात सुन रही है जब आप जब गरीब को अपना घर मिलता है सवचाने मिलता है मुप्त इलाज करने की व्यवस्ता मिलती है घर में बिजली आती है सडक मिलती है तब उसको विकास का विश्वास होता है। यही कारण है कि देश का युवा आज मोदी के साथ खड़ा है, मजबूती के साथ खड़ा है। भाई और बेनों सबका साथ सबका विकास यह हमारा मंत्र है और सबको सुरक्षा सबको सम्मान यह हमारा प्रण है। इसी लक्ष के साथ हम छोटे किसानों के बैंक खाते में सीधी मदद जमा कर रहे हैं। 23 माई को यह बाद जब फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार हपते के बाद फिर एक बार जमोदी सरकार बनेगी तब यूपी के हर किसान परिवार को यह मदद मिलना शुरू हो जाएगा। और भाईयों बैनों कुछ लोग जूट फैलाते हैं अफ़ा फैलाते हैं हमारे गरीब किसान को गुम्रा कर रहे हैं। मैं आपको यहां कहना चाहता हूं पूरे हिंदुस्तान के किसारों को कहना चाहता हूं। यह जो पैसे हम आपके खाते में जमा कर रहे हैं यह पैसे आपके हैं आपके हके पैसे हैं। यह पैसे आपकी सहायता कर लिया है। इसको कभी कोई वापिस नहीं ले सकता है। वापिस करने बाकि जो जूट फैला है जा रहा है यह जूटे लोगों को पहचानिये। यह पैसा आपको बीज, खात और किटना सक जैसी छोटी छोटी जरूतों के लिए किसी के दरवाजे पर ना जाना पड़े। इसके लिए यह चोकिदार आपके खाते में पैसा जमा कर रहा है। हमने यह भी तै किया है कि छोटे किसानों यह भी बहुत महत्वपुन बात मैं आज चंदोली में बताना चाहता हूँ। हमने यह भी तै किया है कि जो छोटे किसान है, जो खेत मज़ूर है, जो छोटे दुकांदार है, जो छोटा मोटा मेहनत का काम करते हैं, हम एक ऐसी योजना बनाने वाले हैं कि साट साल के बाद हर महिने इन सब को पेंशन मिलना शिरू हो जाए, ताकि उनको बुड़ा पे में तकलीप न हो। साथियों चंदोली सहीत, पुरवान चल का ये खेत्र, धान के लिए मशूर है, यहां के शुगर, फ्री चावल की बड़ी चर्चा रही है, आप तो बनारस में इंटरनेशनल राइज रिसर्ट सेंटर भी बन गया है, आपका सुगर, फ्री चावल की पहचान और बनारस का ये नया रिसर्ट सेंटर, ये यहां के किसानों की बहुत बड़ी ताकत बढ़ाने वाला है, इससे यहां के किसानों को नए और अच्छे बीजों के लिए, विशे सग्यों की राए के लिए और आसानी होगी, भाई और बेहनों, पुरवांचल को विकास की नई पट्री पर लाने के लिए, हम पूरी तरह से जुटे हुए हैं, रोड और रेल कनेक्टिविटी के खेत्र में व्यापक कार्य हो रहे हैं, यहां पर अब खाद की रैंक की सुविदा भी मिल गई हैं, यहां रेल लाइनों का तेजी से बिजली करन भी हो रहा है, इसी तरह बिजली अब गाउं गाउं गर गर पहुँच रही है, जबकि एक सपा बसपा का भी दौर था, जब बिजली भी बोट बेंक के आधार पर बाट दी जाती थी, साथियों, विकास के ये तमाम काम तभी संभव है, जब देश सुरक्षित रहेगा, हमारी नीती बिलकुल साफ है, हमारे जवानों की सुरक्षा से कोई समझोता नहीं करेंगे, खत्रा चाहे सीमा के भीतर हो, या सीमा पार, हम आतंकियों को गर में गुश कर मारेंगे, बारत का खाकर, पाकिस्तान के गुणगान गाने वाले, अलगाव वादियों के साथ हम सक्ति से निपट रहे हैं। भाई और बहनों, उत्तर प्रदेश का मुझ पर इतना स्दे रहा है, इतना आशिरवाद रहा है कि यूपी के लोगों ने मिलकर 2014 में 30 साल बाद देश में पूर्ण बहमत वाली सरकार बनवाई। अब 2019 के चुनाव में भी यूपी के मेरे प्यारे भाई यो बहनों ने जो काम किया है। और दिल्ली में एर कंडिशन कमरे में बैट कर पोलिटिकल ग्यान परोशने वालों के सारे गुणा गणित को उत्तर प्रदेश के सबचदार मतदाताओं ने पूरी तरह गलत साबित कर दिया है। इस बार के चुनाव में भी पहले चार-पांच चरण में ही यूपी के लोगों ने बाजपा की पूर्ण बहुमत वाली सरकार पक्की कर दी है। यूपी ने एक मजबूत सरकार के लिए बुलन होसले वाली सरकार के लिए मतदान किया है। साथियों ये मेरा सवभाग्य है कि अब बंगाल यूपी की तरह ही हमें भरपूर आशिरवात दे रहा है। जैसे आपने 2014 में ठाना था कि पूर्ण बहुमत की सरकार बनवाएंगे। वैसे ही 2019 में बंगाल ने बीजेपी को इस बार तिन सो सिटे पार कराने की ठान ली है। भाई और बेनों सुरक्षीत सक्षाम ससक्त और सम्रद्ध भारत के इसी संकल्प को और मजबुत करना है। बुत बुत पर कमल खिलाना है। आपका हर बोट सीधा सीधा मोदी के खाते में आएगा। आप यहां भारी संक्या में हम सब को आसिरवात देने के लिए आए। इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभार वेक्त करता हूँ। यहां के वीर शहीदों को नमन करता हूँ। मेरे साथ जोर से बोलिए भारत माता की दोनों मुठी उपर करके बोलिए। पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद अो बहुत पिर भारत माता की बहुत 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 भारत माता की भारत माता हुत झाल झाल